हमारे शरीर में बैली बटन यानि की पेट की नाभी एक बहुत ही दिल्चस भाग है इस नाभी में हमारे स्वास्थे और सुन्दर्ता से संबंदित कई अग्बुत राज चिपे हुए हैं नाभी का संबंद हमारे शरीर के कई अंगों से जोड़ा हुआ है खास करके चहरा और तवचा यदि हम रसोई घर में इस्तमाल किये जाने वाले अलग-अलग तेलों को नाभी पर लगाते हैं तो इससे हमारी तवचा और अन्य अंगों पर भी बड़ा अच्छा प्रभाव प जाते हैं तो हमारे इस वीडियो को अंत तक और ध्यान से जरूर देखें इसमें बताएगे टिप्स आपके लिए बहुत फाइदेमन्द हो सकते हैं नीम का तेल यदि आप चेहरे के मुहासों की समस्या से परिशान हैं तो अपनी नाभी पर नियमित रूप से नीम का तेल लगाएं ऐसा करने से चेहरे के मुहासे धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगे और आपके चेहरे पर भी निकार आ जाएगा शरीर में अगर खुझली हो और अगर चेहरे पर सफेद दाग हो गए हो तो भी नीम का तेल फाइदेमन्द रहता है बादाम का तेल बदलती मौसम में अकसर देखा गया है कि तोचा रूखी और बेजान हो जाती है इस समस्या के लिए यदि रोज नाभी पर बादाम का तेल लगाया जाए तो इससे खोई होई तोचा की चमक वापस आ जाती है इससे आपकी सुन्दर्ता में और अधिक निकार भी आ जाता ह सर्सों का तेल फटे होटों की परिशानी एक आम बात है अगर आप इस समस्या से राहत पाना चाहते हैं तो रोज सुवे नाभी पर सर्सों का तेल लगाए ऐसा करने से फटे होटों की समस्या से आराम मिलता है और होट नर्म और मुलायम भी हो जाते है नीबू का तेल चेहरे पर अगर दाग धब्बे पड़ जाते हूं तो नीबू की तेल को रोज लगाने से चेहरे की इस परिशानी से अराम मिलता है नारियल और जैतून का तेल जिन महिलाओं या पुरुषों की प्रजनन शक्ती कम हो गई हो उनको नारियल और जैतून का तेल यानि की ऑलिव आईल नियमित रूप से नाभी पर लगाने से लाब मिलता है मक्खन तोच्छा को कुमल और मुलायम बनाने के लिए यदि गाएं के दूद से बना मक्खन नाभी पर लगाया जाए तो ये बहुत फाइदेमंद रहता है अरंडी का तेल यदि आप घुटनों में दर्द की समस्या से परिशान हैं तो सोने से पहले नाभी पर अरंडी का तेल की मालिश करने से दर्द में आराम मिलता है अलकोहल यानि की शराब की एक से दो बुन्दे नाभी पर लगाई जाएं तो सर्दी, खांसी और जुकामादी समस्यां से आराम मिलता है पेट दर्द की समस्या में भी ये प्रियोक फाइदेमंद रहता है दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि ये छोड़े-छोड़े स्वास्थ के मुतलिक टोटके आपके बहुत काम आएंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर लाइक करें और शेर करें आपने इस वीडियो को देखा अपना किंती समय दिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद